Hi everyone, welcome to NirogToday. आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ एक बहुत ही उपयोगी औषधि प्लांट के बारे में, जिसे नीम कहते हैं। इसके पहले मैं इससे जो पहले की वीडियो, नेक्स्ट वीडियो उसकी डाला हूँ, वह जाके अगर वीडियो नहीं देखी प्लीज़ जाके ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि जो भी उसमें लाभदायक गुण थे मैंने बता दिया, जो कुछ रह गए थे उसे इस वीडियो में लेके आया हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं, 10 मिली नीम के पत्ते के रस में मधु अगर मिलाकर प्रतिदिन सेवन करते हैं तो इससे प्रमेह रोग मतलब डायबिटीज़ में फ़ायदा होगा। अगर पथरी हो गई, स्टोन अगर पेट में हो गई है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, 2 ग्राम नीम के पत्ते पत्तों को 50 से 100 मिली तक पानी में पीस कर छान कर अगर ठंडा ठंड कर ठंडा करके 3 मास तक अगर पिलाते हैं रहते हैं तो इससे पथरी जो होती है वह टूट कर निकल जाती है और इससे सुबह, दोपहर और शाम को लेंगे। ब्रेस्ट स्तनों में अगर घाव, स्तनों में अगर गांठ हो गया है, घाव है, उसके लिए हम क्या करेंगे, 50 एम एल सरसों के तेल में 25 ग्राम नीम की पत्ते को पकाएंगे और उसको घोट लेंगे। फिर नीम के पत्ते को पत्ते के काढ़े से घाव को धोकर धोकर पोंछ लेंगे। उसके बाद राख जो होती है उसे तेल में मिलाकर लगा देंगे। तब कुछ जो सूखी राख रहे है उसे ऊपर से लगाकर पट्टी बांध देंगे। 2-3 दिन में काफ़ी आराम हो जाता है। और इसके बाद रोज़ नीम के काढ़े से धोते हैं, अगर धोकर काढ़े से धोएंगे उसके बाद घाव को, फिर नीम का तेल अगर लगाते हैं तो घाव भर कर तुरंत आराम मिल जाएगा। योनि में अगर दर्द हो रहा है, वेजिनल पेन है, ज़्यादातर महिलाओं में यह समस्या होती है, उसके लिए हम क्या करेंगे, नीम के जो बीज की जो गिरी होती है और एरंड के बीजों की गिरी तथा नीम के पत्ते का रस को बराबर मात्रा में मिला लें, इसकी बत्ती बनाकर अगर योनि में डालते हैं तो इससे योनि का जो दर्द है वह ठीक हो जाता है। लिकोरिया भी एक महिलाओं में समस्या है जो हर कोई आज परेशान है। इसके लिए हम क्या करेंगे, नीम की जो छाल है और बबूल की छाल दोनों का बराबर बराबर मात्रा में लेकर 10 से 30 मिली काढ़ा बनाएंगे और 10 से 10 से 30 मिली काढ़ा बनाएंगे और 10 से 20 मिली काढ़े का सुबह शाम सेवन करने से सफ़ेद प्रदर यानी ल्यूकोरिया में लाभ प्राप्त होता है।
सूतिका रोग यह भी महिलाओं में होता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, प्रसव के दौरान ज़्यादा अगर दर्द हो रहा है तो उस समय तीन से छः ग्राम नीम के बीज के चूर्ण का अगर सेवन करते हैं तो इससे जो दर्द हो रहा है उसमें लाभ प्राप्त होगा। गठिया में हम क्या करेंगे, 20 ग्राम नीम के अंदर की जो छाल को पानी के साथ खूब महीन पीसकर दर्द के स्थान पर गाढ़ा लेप करें। सूख जाने पर लेप उतार कर दोबारा लेप करें। इससे तीन चार बार, इससे तीन चार बार में ही जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है और दर्द जो हो रहा है पैरों में, घुटनों में, वह दर्द ठीक हो जाएगा। अगर नीम के तेल की मालिश करते हैं तो इससे भी गठिया में लाभ प्राप्त होगा। हाथी पाँव, फील पाँव भी एक भयंकर समस्या है जो आजकल हर किसी न किसी को हो ही जाता है। इसके लिए हम क्या करें, नीम की जो छाल है उसको क्या करेंगे, खदीर, नीम की छाल और खदीर दस दस ग्राम को 500 मिली गौमूत्र में पीस कर छान लेंगे। इसमें छः ग्राम मधु मिलाकर सुबह, दोपहर और शाम अगर पी लाते हैं तो हाथी पाँव फाइलेरिया में लाभ प्राप्त होगा। चेचक में हम क्या करेंगे, तीन ग्राम नीम की कोपलों को पंद्रह दिन तक लगातार अगर खाने से छः मास तक चेचक नहीं हो निकलते। अगर निकल भी आते हैं तो आंखें जो ख़राब हो जाती हैं चेचक में, आप जानते हैं बहुत बड़े बड़े उसमें दाने निकलते हैं, तो उसमें क्या होगा कि दाने नहीं निकलते अगर निकल भी। और एक उपाय है, नीम के बीज की पाँच से दस गिरी को पानी में पीस कर और लेप करने से करने से चेचक के जो दाने हो में जलन होती है उस वो हो जाएगी, वह शांत हो जाएगी। कुष्ठ रोग, सफ़ेद कुष्ठ रोग में क्या करेंगे, नीम के जो पत्ते के नीम के पत्ते, फूल और फल को बराबर भाग लेकर और पानी के साथ महीन पीस लें और दो ग्राम की मात्रा में पानी के साथ सेवन करने से सफ़ेद कुष्ठ रोग में लाभ प्राप्त होता है। चर्म रोग, त्वचा रोग में क्या करेंगे, नीम के आठ से दस पत्तों को दही और शहद के साथ पीसकर लेप करने से दाद और घाव में लाभ प्राप्त होता है। घाव हो गया है अगर शरीर में तो हम क्या इसके लिए क्या करें, नीम के जो पत्ते के काढ़े से अगर घाव को धोते हैं तो इससे आराम मिलता है और बाद में नीम की जो छाल की राख को उस स्थान पर भर देने से जख्म जल्दी ठीक हो जाते हैं। बुखार में क्या करेंगे, नीम की छाल और मुनक्का और गिलोय को बराबर भाग मिला लें। सौ मिली पानी में काढ़ा बनाकर बीस मिली की मात्रा में सुबह, दोपहर और शाम को अगर लेते हैं तो इससे जो बुखार हो रहा है वह बुखार आना बंद हो जाएगा और उसमें लाभ प्राप्त होगा। रक्त विकार, रक्त में क्या है कि जैसे रक्त शुद्ध रक्त क्या है कि उसमें रक्त साफ नहीं है, तो अगर नीम की जो काढ़ा या इसका जो काढ़ा या ठंडा रस बनाकर पाँच से दस मिली मात्रा में अगर रोज़ पीते हैं तो खून जो होता है खून साफ हो जाएगा, खून साफ हो जाएगा। और इसका या तो हम सुबह इसका अगर पत्ती का भी अगर सुबह जैसे खाली पेट खाते हैं तो उसमें भी लाभ प्राप्त होगा। अगर लू लग जाने से तो दस ग्राम लू लगने पर दस ग्राम नीम का पंचांग, पंचांग का मतलब इसका पांचों भाग, जड़, तना, पत्ती, इसका फूल हो गया और बीज हो गया, सभी को लेकर पंचांग का चूर्ण दस ग्राम और मिश्री को अगर मिला लें, इसे पानी के रस के पीस छान कर पिलाने से शरीर की गर्मी निकल जाती है तथा लू से होने वाली परेशानियां दूर हो जाती हैं और काफ़ी आराम मिलता है जो लू लगता है गर्मी में। विषों का प्रभाव, अगर विष का प्रभाव है शरीर में, कोई जीव खा लिया है तो उसके लिए हम क्या करें, आठ से दस पकी और कच्ची निबौलियाँ या इसके बीज होते हैं, फली को पीस कर गर्म पानी में अगर मिलाकर पिलाते हैं तो उससे क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी और जो विष चला गया है अंदर वह बाहर निकल आएगा। मासिक धर्म विकार में ये भी महिलाओं में होता है। इसके लिए हम क्या करेंगे माताओं बहनों में, मोटी नीम की जो छाल है, इसके जो नीचे की जो छाल होती है मोटी नीम की छाल बीस ग्राम, और गाजर के बीज छः ग्राम, ढाक के जो बीज छः ग्राम, काले तिल और पुराने गुड़ बीस बीस ग्राम लेंगे। इस, इस क्या करेंगे, मिट्टी के बर्तन में तीन सौ मिली पानी के साथ पकाएंगे और सौ मिली जब शेष रह जाए पर छान कर सात दिन तक अगर लगातार पिलाते हैं या पीते हैं तो मासिक विकार में लाभ प्राप्त होता है। इसे गर्भवती स्त्री को नहीं, अगर गर्भवती स्त्री है तो इसके हम सेवन नहीं करेंगे। नीम की जो जड़ है उसको अगर घिस कर चेहरे पर लगाते हैं तो जो कील मुहासे हैं वह सब खत्म हो जाएंगे। तो अगर इसकी मात्रा की बात करें, अगर इसका चूर्ण हम सेवन करते हैं तो एक से तीन ग्राम सेवन करेंगे, अकाढ़ा पचास से सौ मिली इसका मात्रा हम लेंगे। इसकी जो सावधानियां हैं तो क्या करेंगे, अगर कोई भी व्यक्ति अगर सुबह खाली पेट अगर शराब का सेवन करता है तो हम इसका इस्तेमाल नीम का नहीं करेंगे। अगर कोई, अगर जिसको काम वासना ज़्यादा होती है, सताती है, तो वह नीम का सेवन करता है तो उसकी काम वासना कम हो जाएगी। अगर काम वासना ज़्यादा नहीं है तो अगर वह सेवन करता है तो इसमें क्या होती है, काम वासना उसकी और घट जाएगी। यही इसके सावधानियां हैं और जो भी है इसके फ़ायदे ही फ़ायदे, कोई नुकसान नहीं है। तो एक बहुत ही औषधि पौधा है नीम का, जो इसके लाभदायक गुण थे जो मैंने इस वीडियो में आपको बताया। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अगर हमारा चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जो कि भी मैं वीडियो आपको डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं एक और ही उपयोगी औषधि प्लांट को लेकर, तब तक के लिए बाय बाय।